सुशान सिंग राजपूत के कई फैंस सुशान के लिए कई कविताएं और खत लिख रही हैं लगातार फिल्म इंडो को भी बहुत सारी ऐसी कविताएं और खत मिल रही हैं हाला कि हमने डेडिकेटड ली एक सेक्शन शुरू किया है फैंस की कलम से सिरफ उन सभी फैंस के लिए जो अपने कलम से सुशान के लिए कुछ न कुछ लिख रहे हैं और उन्हें ट्रिप्योट दे रहे हैं ऐसी ही एक कविता आज मैं पढ़ूँगी तो ये कविता है रवी परकाश अगरवाल ने लिखी है हे भारत मैं तेरा बेटा मुझको न्याय दिलाओना वो लिखते हैं कि मैंने सुशान की सोल को आवाज देने की कोशिश की है और मैंने इस कविता को लिखा है मैं आपको पढ़के सुनाती हूँ मैं सुशान बोल रहा हूँ हाँ वही जिसके लिए आप सब लड़ रही है और यह लड़ाई अभी लम्बी है महसूस हो या जब भी मुझे बूलने लगो तो ये सुनके मुझे याद कर लेना वो कह रहे हैं कि अगर आप मुझे भूलने लगो तो ये सुनके मुझे याप कर लेना हे भारत मैं तेरा बेटा मुझे को न्याय दिलाओना जूट पर चलती है दुनिया सच्चाई का मोल नहीं चाया अंधेरा हर तरफ रौशन कोई छोड नहीं कैसा मुर्दा फिल्म जगत दिलों का कोई जोड नहीं क्या मिलेगा मुझे न्याय उम्मीड की कोई डोर नहीं डोर नहीं बहुत तडप रहा हूँ मैं आसू मेरे रुपते नहीं उन्हें यहाँ जिनके सर जुकते नहीं जिनके सर जुकते नहीं अंतिम पल तक लड़ा था मैं मार दिया लेकिन मुझको संगश भरी थी मेरी यात्रा छोड़ दिया सबने मुझको थामो मेरा हाथ सभी न्याय मुझे दिलाओ ना थामो मेरा हाथ सभी ऐसे कोई ना तरपे ऐसा जगत बनाओ ना मुक्त मेरी अभी नहीं मुक्ती मेरी अभी नहीं जब तक अपराधी बाहर है हे भारत मैं तेरा बेटा मुझको गले लगाओ ना हाथ जोड़ के कहता हूं शीष नवा के कहता हूं मुझको न्याय दिलाओ ना मुझको न्याय दिलाओना, मुझको न्याय दिलाओना, हे भारत में तेरा बेटा, मुझको गले लगाओना, मुझको न्याय दिलाओना, मुझको न्याय दिलाओना, तो बहुत ही आखिनम हो गई मेरी रवी प्रकाश अगरवाल ने बहुत ही खुबसूरती से जो है इसको लिखा है कि मैं भारत का बेटा हूँ, मुझे न्याय चाहिए मैं रो रहा हूँ, मेरे आसु नहीं थम रहे मुझे न्याय चाहिए, तो कुछ इस तरह की आप चाहिए तो हमें इंस्टा पर डियम कर सकते हैं या फिर ट्विटर पर टैग भी कर सकते हैं